Breakfast पूरे दिन का सबसे इम्पोर्टेंट मील होता है, इसलिए breakfast के टाइम में फ्रूट, सैलड, ब्रेड टोस्ट इस तरह की हेल्दी चीज़ें लेने की कोशिश करनी चाहिए। Breakfast ज़रूर करें, Breakfast बिल्कुल भी स्किप ना करें। गाइस, Breakfast में हम जल्दी में कुछ ऐसी चीज़ें लेते हैं कि हमें लगता है कि वो हेल्दी है, लेकिन एक्चुअली में Breakfast हमारे पूरे दिन का सबसे पहला मील होता है। कुछ लोग इसे खाली पेट लेते हैं। ऐसे में कुछ फूड ऐसे हैं कि जिन्हें हेल्दी होने के बाद भी हमें Breakfast में खाली पेट नहीं लेना चाहिए। तो आज मैं इस वीडियो में सेवन ऐसे आइटम शेयर करने वाली हूँ जिन्हें आपको Breakfast में खाली पेट नहीं लेना चाहिए। सुबह फ्रूट खाना बहुत अच्छी बात है और सिट्रस फ्रूट के तो बेनिफिट्स है, इसमें विटामिन सी होता है जो आपकी स्किन के लिए, इम्यूनिटी के लिए बहुत अच्छा होता है। बट खाली पेट सिट्रस फ्रूट खाने से पेट में एसिडिटी हो सकती है, जिससे गैस, ब्लोटिंग की प्रॉब्लम भी हो सकती है। और हमें लगता है कि यार हमने कुछ गलत भी नहीं खाया और हमारे साथ ऐसा क्यों हो रहा है। इसलिए आप सुबह सुबह उठते ही Breakfast में खाली पेट सिट्रस फ्रूट अवॉइड करें और इन्हें बाकी के दिन के लिए बचा के रखिए। सिट्रस फ्रूट की जगह आप मॉर्निंग में कुछ ऐसे फ्रूट्स ले सकते हैं कि उन्हें खाली पेट खाने के बहुत फ़ायदे होते हैं, जो आपको आपके स्टमक के लिए क्लीनिंग में मदद करते हैं। आप सुबह उठ के वाटरमेलन खा सकते हैं। ये लाइट होता है, refreshing होता है, हाइड्रेटिंग होता है, जिसकी वजह से इसे खाली पेट लेना बिल्कुल सेफ़ है। आप सुबह सुबह उठते पपैया भी खा सकते हैं। इसे खाने से बॉडी में टॉक्सिन्स निकलते हैं, इसलिए इसे भी खाली पेट खाना बिल्कुल सेफ़ होता है। और आप ड्राई फ्रूट्स भी ले सकते हैं। चलिए अब देखते हैं अगला आइटम कौन सा है। ब्रेड टोस्ट। ये कितना ही कॉमन ऑप्शन है, जैसे कि बटर के साथ, जाम के साथ, ऑमलेट के साथ। एक्चुअली प्रॉब्लम इस टोस्ट में नहीं है, प्रॉब्लम आप कौन सा ब्रेड चूज़ करते हैं ना, इसमें है। आप अभी भी वाइट या ब्राउन ब्रेड ले रहे हैं ना, तो इसे चेंज कर दीजिए। ये है ना मैदे से बनती है, इसका कोई भी बेनिफिट नहीं है, इसमें कोई भी न्यूट्रिशन वैल्यू नहीं होती है। ये डाइजेशन को भी ख़राब कर देती है, वेट गेन और डायबिटीज़ का कारण भी बनती है। और ब्राउन ब्रेड काफ़ी कंपनीज अपने पैकेट के ऊपर बड़ा बड़ा लिख के रखते हैं, ब्राउन ब्रेड तो लिख देती है, तब भी उसका है ना मेन इंग्रेडिएंट मैदा ही होता है। इसलिए आप है ना होल व्हीट ब्रेड नहीं तो मल्टीग्रेन ब्रेड को चूज़ कीजिए और कोई भी ब्रेड का पैकेट खरीदने से पहले उसके इंग्रेडिएंट को ज़रूर पढ़े। अब चलिए आपको और एक शौक देते हैं, फ्रेश रॉ ग्रीन सैलड। बहुत ज़्यादा हेल्दी न्यूट्रिशियस है, बट इसे खाली पेट लेना ठीक नहीं है। रॉ वेजिटेबल्स में फाइबर कंटेंट काफ़ी ज़्यादा होता है, जिसे खाली पेट लेने से हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम पे लोड पड़ सकता है। इससे पूरा दिन पेट में गैस बनी रहती है, जो कि आपके लिए काफ़ी एम्बेरसिंग हो सकता है। इसमें टोमेटो भी शामिल है, क्योंकि उसके अंदर जो टैनिक एसिड होता है, जो खाली पेट लेने से एसिडिटी क्रिएट कर देता है। तो बेटर ये होगा कि आप वेजिटेबल को रॉ खाने की जगह थोड़ा सा कुक करके खाओ, जिससे वो डाइजेस्ट करना इजी हो जाए। और बेस्ट ऑप्शन तो ये है कि आप अपने breakfast में पोहा, उपमा, चीला या जो भी आप बना रहे हो उसमें बहुत सारी वेजिटेबल्स ऐड करो। उससे वो मील बैलेंस तो होगा, उसके अंदर फाइबर भी आ जाएगा, वेजिटेबल्स की गुडनेस भी हो जाएगी और साथ में उन्हें डाइजेस्ट करना भी इजी हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट फूड आइटम कौन सा है। सुबह उठ के चाय के साथ मल्टीग्रेन बिस्किट खाना किसे पसंद नहीं है और इसे खाने में हमें कोई गिल्ट भी नहीं होता, क्योंकि हमें ओट्स, मल्टीग्रेन, हेल्दी बिस्किट्स लेने हैं। लेकिन सुबह उठ के कोशिश करो पैकेट की चीज़ें ना खाएँ, कुछ फ्रेश चीज़ें ही खाओ। पैकेट के ऊपर जितना मर्जी मल्टीग्रेन, हेल्दी, डाइजेस्टिव लिखा हो, पर रहेगा तो प्रोसेस्ड ही। उसके अंदर refined sugar, refined flour, refined oil तो होता ही है। तो क्यों अपने दिन की शुरुआत प्रोसेस चीज़ों से करनी है? जब आप पूरी रात सोने के बाद सुबह उठते हो ना, हमारा पेट खाली होता है, तो हमारे पास एक अपॉर्चुनिटी होती है कि खुद को कुछ ऐसा फिट करे जिससे हमारे आगे का दिन ज़्यादा एनर्जेटिक हो जाए, ज़्यादा एक्टिव जाए। मैं आपको ये नहीं कह रही कि आप सुबह उठ के चाय या कॉफ़ी ना लो, but all I want to say कि खाली पेट ना ले, क्योंकि जब आप खाली पेट चाय लेते हैं तो इससे पेट के अंदर गैस और ब्लोटिंग एसिड हो सकती है। I know जिन लोगों को सुबह उठ के चाय पीने की आदत है उन्हें लगेगा एक कप पीने से क्या होगा, बट do you know, रात भर की नींद के बाद जब सुबह उठते हो हमारी बॉडी ऑलरेडी डिहाइड्रेट होती है और चाय कॉफ़ी पी के हम उस डिहाइड्रेशन को और ज़्यादा सीवियर कर देते हैं। खाली चाय कॉफ़ी लेने से हमारी न्यूट्रिएंट्स को भी ढंग से अब्जॉर्ब नहीं कर पाती, इसलिए ज़्यादातर डॉक्टर आपको सुबह खाली पेट चाय या कॉफ़ी पीने से हमेशा मना कर देते हैं। बेस्ट ये होगा कि इसकी जगह आप सुबह सुबह की breakfast के बाद एक घंटे बाद चाय कॉफ़ी ले सकते हैं और सुबह उठ के कुछ पीने की आदत ही है, हर्बल टी ले सकते हो। आप जीरा water, cinnamon water, lemon water भी ले सकते हैं।
लेमन वाटर जो कि हाइड्रेशन इम्प्रूव करते हैं और फैट को भी लॉस करती है। चलो अब देखते हैं अगली फूड आइटम कौन सी है। अगर आप सुबह उठते ही सबसे पहले breakfast करते हो तो उसके अंदर लाल मिर्च पाउडर या इस तरह की स्पाइसी चीज़ों की इस्तेमाल मत करो, क्योंकि सुबह उठते ही खाली पेट एक्स्ट्रा स्पाइसी एक्स्ट्रा हॉट चीज़ें खाने से पेट के अंदर जलन, गैस और डाइजेस्ट इशू हो सकते हैं। और आपने अगर आपकी breakfast को स्पाइसी बनाना ही है तो एक ऐसा स्पाइस है जिसे खाली पेट खाने के फ़ायदे हैं। अगर आप समझ गए हो तो किस स्पाइस की बात कर रही हूँ तो जल्दी से कमेंट में बता दो। इस स्पाइस को खाली पेट खाने से डाइजेशन इम्प्रूव होते हैं, एक कैलोरी बर्निंग में भी हेल्प करता है, इम्यूनिटी के लिए भी अच्छा होता है और इसको आप सुबह उठ के गुनगुने पानी में डाल के डायरेक्ट भी ले सकते हैं। यस, मैं बात कर रही हूँ ब्लैक पेपर की। अगर आपका breakfast आपके दिन का सबसे पहला मील है तो आप उसके अंदर ब्लैक पेपर का यूज़ कर सकते हैं, जिससे वो खाना फ्लेवरफुल भी हो सकता है और डाइजेशन को भी हेल्प कर सकता है। चलिए अब देखते हैं वो सेवन फूड आइटम कौन सा है जिसे आपको सुबह उठ के खाली पेट नहीं लेना चाहिए। अगर आप आपके breakfast में सॉसेस, जाम इस तरह की चीज़ें लेते हो तो अच्छा नहीं है। इसकी जगह पे आप बॉयल एग्स ले सकते हैं, ग्रीन चिकन सैंडविच भी ले सकते हैं, कॉटेज चीज़ से बनी चीज़ें भी ले सकते हैं। ये हाई प्रोटीन तो है ही, बट साथ में हेल्दी भी है। ये प्रोटीन अपने नेचुरल फॉर्म में है। गाइस, कई बार हम अपना भला करने के चक्कर में ही अपने साथ गलत कर बैठते हैं। तो मैं चाहती थी कि इस वीडियो के थ्रू मैं आपको आपके breakfast के बारे में थोड़ा सा ज़्यादा बता सकूं। अगर आप चाहते हो कि इसी तरह की वीडियो मैं लंच और डिनर के लिए भी बनाऊं तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। अगर आज की वीडियो काम की लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और आपकी फैमिली के साथ, आपके दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।